परवल का पैदावार हम ज़्यादा से ज़्यादा कैसे पाएंगे? काफ़ी सारे किसान बंधु ने इस साल परवल की खेती की हुई है, लेकिन उसमें समस्या ये आ रही है कि वो सिर्फ फूल आ रहे हैं, फल भी आ रहे हैं, तो वो टिक नहीं रहे हैं। इस वक्त हमें परवल में खाद भी देने की आवश्यकता होती है, तो परवल में हम कौन सी खाद डालेंगे और क्या करेंगे कि इसके फल जो है वो टिकने शुरू हो जाए, आखिर क्यों इसमें फल टिक नहीं रहे हैं, इसी बारे में बात करेंगे। कौन सी स्प्रे अभी करनी चाहिए और कैसे हम अपने परवल की रखरखाव करेंगे तो लताओं में गलन नहीं आएगी और इसकी जो वैलिडिटी है वो लंबे दिनों तक चलेगी, साथ ही ये हमें जल्दी से जल्दी income देना शुरू कर देगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। मैं अनुज और आप देख रहे हैं youth agriculture. अभी जो परवल की स्थिति है ना, तो किसान बंधु के लिए ज़रूरी है कि जितनी जल्दी से जल्दी हो सके हम परवल की जो लताएं हैं इसको ग्रोथ दें, ये जल्दी से जल्दी बढ़े, इसमें नई नई कलियां आए। साथ ही इसमें फंगस कंट्रोल करना भी किसान बंधु के लिए ज़रूरी है और जो छोटे छोटे भृंग आते हैं ना, इस पर भी कंट्रोल पाना किसान बंधु के लिए ज़रूरी है। कहीं कहीं पे ये भी शिकायत आ रही है कि परवल की जो परवल जो है वो सूख रहा है। बहुत सारे जगहों से शिकायत आ रही है कि परवल के प्लांट सूख रहे हैं, तो वो क्यों सूख रहे हैं उसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। परवल की खेती शायद सब्जी वर्गीय फसलों में सबसे ज़्यादा income देने वाली फसल है। ये सबसे पहले इसके जो परवल है वो बेच करके किसान बंधु income कमाते हैं, फिर बाद में इसकी लताएं बेच करके इससे income कमाते हैं। कई सारे किसान बंधु ने मचान विधि से भी इसकी खेती की हुई है, जिसका अभी हार्वेस्टिंग चल रहा है, उसकी फलन थोड़ी जल्दी आ जाती है। अब इसमें अभी क्या समस्या है कि इसकी जो है फूल आ रहे हैं लेकिन फल इसके बच नहीं रहे। एक्चुअली में इसके तनाव में अभी उतने जान नहीं हुए हैं कि ये जो है फल को रोक सके, बचा सके, इसीलिए फल आ भी रहे हैं तो वो गिर जा रहे हैं। इसमें फंगस की भी समस्या अभी आती है। कुछ दिन पहले बारिश भी हुई थी तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुआ है। परवल का जो पौधा है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी हुए हैं। हालांकि वो फ़ायदे का भी चीज़ है क्योंकि खेत से नमी बिल्कुल भी भाग चुकी थी, तो जो बारिश आया है वो इसको नमी भी प्रदान करेगा। अभी ज़रूरी है कि सर्वप्रथम हम fungiside का स्प्रे इस पर कंटिन्यू करते रहें। fungiside में हम कार्बेंडाजिम मेनकोजेब को ही ले सकते हैं, दो ग्राम पर लीटर पानी में मिला करके और उसका स्प्रे कंटिन्यू करते रहें। सिंगल स्प्रे नहीं, उसके साथ में आप इमिडाक्लोप्रिड या फिर थायोमेथक्सैम मिला लें, जिससे कि छोटे छोटे जो लाल भृंग है वो आपके पत्तियों को डैमेज नहीं करेगी। उसके साथ में एक अच्छी माइक्रो न्यूट्रिएंट जरूर दे, ताकि हमारे पौधों में जो भोजन की आवश्यकता है, जो भोजन की आवश्यकता अभी पौधों को लगती है, क्योंकि इस इसमें अभी परागण की अवस्था चल रही है, अभी फूल से फल बनने शुरू हो रहे हैं, तो इससे इसमें काफ़ी ज़्यादा एनर्जी की इसको ज़रूरत पड़ेगी, इसको भोजन की आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही इसको अभी लताएँ भी बनाने हैं, लताएँ विकसित करनी है, तो जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है वो इसको भोजन प्रदान करेगा। ह्यूमिक एसिड साथ में एक मिला देते हैं, यानी कि एक ह्यूमिक एसिड, एक माइक्रो न्यूट्रिएंट, उसके साथ में इमिडा या फिर थायोमेथक्साम, साथ में एक fungiside, ये चार चीज़ मिला करके देते हैं। तो ह्यूमिक एसिड जो है नई नई लताएं निकालती है, नए नए ब्रांचेज उससे वो तैयार करती है, साथ ही नीचे जड़ों को जड़ों का विकास करती है। तो इतने चीज़ जब दे देंगे तो हमारे कहीं ना कहीं हमारे जो फल जो नए आएंगे वो बचने शुरू हो जाएंगे, वो गिरेंगे नहीं और किसान बंधु को जल्दी से जल्दी इससे फलन मिलना शुरू हो जाएगा। fungiside जो है वो समय समय पे देते रहेंगे तो उससे हमारे लताएँ सुरक्षित रहेंगी, लताओं में फंगस नहीं लगेंगे। अब इसमें खाद अभी हमें कौन-कौन से दे देने चाहिए ताकि नीचे जो है जड़ मजबूत रहे, उससे उससे पौधों को एनर्जी मिलती रहे। किसान साथी, इसमें नीम की खल्ली अवश्य हमें डालनी होती है। नीम की खल्ली जड़ों में जो भी कीट छोटे-छोटे होते हैं उसको ख़त्म करती है और इसमें बायो का प्रभाव काफ़ी ज़्यादा होता है। इसमें जैविक विधि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके जैविक खादों का प्रयोग किसान बंधु को करनी चाहिए। तो नीम की खल्ली कम से कम एकड़ में अगर आप नीम केक दे रहे हो तो 10 से 15 केजी दे दें। अगर ऑयल युक्त, एक ऑयल युक्त नीम की खल्ली आती है तो उसका भी प्रयोग आप 15 से 20 केजी कर सकते हैं। अगर खल्ली देनी है तो आप 40 केजी 45 केजी नीम की खल्ली इसमें प्रयोग में आए, जो सूखी नीम की खल्ली होती है उसका प्रयोग करें। साथ में आप रेड़ी की खल्ली या फिर किसी अच्छी क्वालिटी की जो जैविक आती है उसका प्रयोग करें, जिसमें कोकोपीट और आपको राइजोबियम सुडोमोनास की बैक्टीरियाएँ हो, अच्छी क्वालिटी की जैविक का प्रयोग करें। ये दोनों साथ में मिलाएं। साथ में आप डीएपी भी दे सकते हैं। डीएपी आप पर पौधे के हिसाब से ज़्यादा नहीं, लगभग 8 से 10 दाने ही पर पौधे के हिसाब से प्रयोग में लाएं। इसके साथ में एक अच्छी क्वालिटी की जाइम ले लें, जिसमें कि नाइट्रोबेंजीन, ह्यूमिक एसिड, सीवीड इत्यादि चीज़ें मौजूद हो, वैसी जाइम का प्रयोग करें। जैसे कि ट्रॉपिकल की नासा है, आपको ब्लैक हॉर्स है, सागरिका को भी आप ले सकते हैं। उसके साथ में एक माइक्रो न्यूट्रिएंट मिला ले, माइक्रो न्यूट्रिएंट जिसमें कि जिंक हाई हो और सभी माइक्रो न्यूट्रिएंट तत्व तो उसमें मौजूद हो, क्योंकि माइक्रो न्यूट्रिएंट की आवश्यकता पौधों को हमेशा पड़ती है। तो इन सभी चीज़ों को मिला करके और अपने जो पौधे हैं जड़ों से लगभग लगभग 10 इंच की दूरी पे, 10 इंच की दूरी पे आप खाद को रखें, उसको मिट्टी में मिला दें। फिर देखें धीरे धीरे ये कैसे कमाल करता है, हमारे पौधों में धीरे धीरे जान डालेगा, पौधे से जो नए नए फलन आएंगे काफ़ी शानदार होंगे, हमारे जो लताएं हैं वो जल्दी विकसित करेगी, हमारे पूरे खेत को जल्द से जल्द कवर कर लेगी। स्प्रे जो हमने बताया उसको आप 15 दिन में एक बार फॉलो ज़रूर करें। इमीडा इमीडा क्लोरोपिड या फिर थायोमेथक्साम, साथ में एक ह्यूमिक एसिड, एक चिलेटेड माइक्रोन्यूट्रेंट ले लें और उसके साथ में fungiside. ये हमें कंटिन्यू 15 से 20 दिन में एक बार ज़रूर कर देनी है अपने खेत में, ताकि हमारे खेत का फलन जो है वो कमज़ोर नहीं हो, इससे शानदार फलन आते रहें और जब फलन आती रहेगी तो हम इससे शानदार income कमाते रहेंगे। परवल सूखने की जो समस्या है ना, वो होती है दो वजह से। एक तो जो जब हमारे जड़ों में नीमोटॉट की समस्या होती है, नीमाटॉट वो हमारे जड़ों को सुखाते हैं। दूसरी, जड़ों में अगर फंगस लग गई तब भी हमारे पौधे सूख जाते हैं। अगर हमने अच्छे सीड का चुनाव नहीं किया है, सीड हमारी अच्छी क्वालिटी की नहीं है, जो नई शाखाएँ हैं उसी को हमने फिर से लगा दिया, तो भी हमारे परवल जो है सूखने की समस्या तब भी देखने को मिलती है। परवल अगर आपके खेत में सूख रही है तो नीमाटोड की वजह से अगर सूख रही होगी तब तो हम इसका समाधान अभी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसका समाधान मिट्टी तैयारी करते वक्त ही संभव है। अभी हम जो भी दवाएं खर्च करेंगे तो वो व्यर्थ है। लेकिन किसान बंधु, एक कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और जो स्ट्रेप्टोसाइक्लिन होती है ना, इन दो दवाओं को मिला करके साथ में एक इंसेक्टिसाइड भी मिला रहे क्लोरोपायरीफॉस के रूप में ले सकते हैं और इन तीन दवाओं को मिला करके ड्रिंच कर दें। इससे होगा क्या ना कि अगर फंगस की वजह से आपकी पौधे सूख रही होगी, प्लांट सूख रहे होंगे तो वो बच जाएंगे, फंगस के फंगस उसमें अटैक नहीं करेंगे, फंगस को ख़त्म कर देंगे। या फिर दीमक की वजह से अगर प्लांट सूख रहे होंगे तो दीमक की भी समस्या नहीं आएगी। आपको अगर जानना है कि किस वजह से प्लांट सूख रहे हैं ना, तो आप जड़ों को उखाड़ें नीचे से, उसको सूंघें। अगर उसमें मछली की बदबू आ रही है, मछली जैसे सड़ने की बदबू आ रही है, तो समझ जाए कि हमारे प्लांट्स में फंगस लगे हुए हैं। अगर उसको तोड़ करके थोड़ी सी पानी में डालें, उसमें से अगर एयर निकल रहा हो, बुलबुले निकल रहे हो, तो समझ जाइए कि उसमें नीमाटोड। अगर आप उखाड़ेंगे उसमें से छोटे छोटे कीट आ रहे हैं, दीमक आ रहे हैं, तब समझ जाइए कि इसमें दीमक की समस्या है। इस हिसाब से आप जान सकते हैं हमारे पौधे सूख क्यों रहे हैं और उसी हिसाब से आप उपचार कर सकते हैं। अगर दीमक की वजह से है तो सिर्फ आप क्लोरोपायरीफॉस ही डालेंगे तो आपकी समस्या कंट्रोल हो जाएगी। और अगर फंगस की वजह से है ना, तो कॉपर और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का आप ड्रिंच कर दें या फिर खेत में डाल करके और ऊपर से थोड़ी सी पानी हल्की सिंचाई कर दें, तो ये समस्या आपके खेत से दूर हो जाएगी। इसका रेट कभी भी सालों भर मार्केट में इसका रेट मौजूद होता है, क्योंकि इसकी सब्जी साल भर तो लोग खाते ही हैं, शादी ब्याह में इसका डिमांड और भी बढ़ जाता है, इससे जो है मिठाइयाँ भी बनती है। तो इस तरह से अगर आप परवल की खेती करते हैं परवल से, तो परवल से काफ़ी ज़्यादा आप लाभ उठा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।